जय हिंद टू ऑल, मैं अनिल रावत आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने ऑनलाइन पोर्टल ड्रीमर्स एकेडमी पे। मैं आज एनालाइज करने जा रहा हूं क्लास नाइन्थ का rms का पेपर जो अभी हाल ही में हुआ है। क्लास नाइन्थ का rms का पेपर जो जीएस वाला पार्ट है, सोशल साइंस वाला पार्ट है। थर्टी क्वेश्चन आए थे, बिल्कुल एकदम नॉर्मल एनसीईआरटी से उठा के यहाँ पे डाले हैं एग्जामिनर ने। होप करता हूँ, आशा करता हूँ कि आपका पेपर बहुत ही अच्छा गया होगा। लास्ट में वीडियो के एंड में मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना कि आपने कितना स्कोर किया है। तो चलते हैं पहली क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, बात हो रही है सेट सी की। ये अभी हमारा आप अपना देख लेना सेट में ये सेट सी है। तो क्वेश्चन नंबर इकहत्तर इस प्रकार, which place is known as Manchester of Japan. तो इसने कहा कि ऐसी कौन सी जगह है जिसे मैनचेस्टर ऑफ जापान के नाम से जाना जाता है, तो वो हो गया ओसाका। ओसाका जापान का एक सिटी है जिसका टोटल एरिया हो गया दो सौ तेईस किलोमीटर स्क्वायर, है ना। तो मैंने ये आपको इंडिया का भी बताया था, मैनचेस्टर ऑफ इंडिया कहा गया अहमदाबाद को। किसे कहा गया? अहमदाबाद को। किसे कहा गया? अहमदाबाद, जो कि गुजरात में है। तो मैनचेस्टर ऑफ इंडिया किसे कहा गया है? अहमदाबाद को कहा गया। और Manchester of Japan Osaka. Osaka के टोटल एरिया हो गया, ओसाका जापान का एक सिटी है जिसके टोटल एरिया हो गया दो सौ तेईस किलोमीटर स्क्वायर, ठीक। और मैनचेस्टर ऑफ इंडिया हो गया अपना अहमदाबाद, जो कि गुजरात साबरमती नदी के किनारे है। और मैनचेस्टर ये इसलिए फेमस है, ये क्लॉथ सेंटर है, मतलब कपड़ा केंद्र है, कपड़ों के लिए फेमस है, कपड़ा केंद्र है। वैसे ही इंडिया में कौन सा हो गया? अहमदाबाद हो गया, और जापान में ओसाका हो गया। Question number seventy two, next question, question number seventy two, when was the Swarna Jayanti Gram Swarozgar Yojana started? तो इस स्वरोजगार स्वरोज योजना के तहत जो गरीबी रेखा से भी नीचे वाले लोग हैं उनके लिए था। तो ये आपका स्टार्ट हुआ फर्स्ट अप्रैल नाइनटीन नाइंटी नाइन को। इसमें जो अधिकतम पैसा था वो मिलता था सेवेंटी फाइव हंड्रेड, मतलब ज्यादा से ज्यादा सेवेंटी फाइव हंड्रेड। और ये आपका स्टार्ट हुआ था first April first of April nineteen ninety nine में। Option number D is right answer. Question number seventy three, in which year was sati pratha ban? इसने कहा कि सती प्रथा कब बैन हुआ। तो मैं आपको बताया हूं, जो इंडिया का उस टाइम पहला गवर्नर जनरल था Lord William Bentinck. Lord William Bentinck के टाइम पे सती प्रथा बैन हुई। ये आपका हुआ fourth of December nineteen eighteen hundred twenty nine, fourth of December eighteen hundred twenty nine twenty nine. तो ये हुआ था लॉर्ड विलियम बेंटिंक के टाइम राजा राम मोहन रॉय द्वारा। Sati pratha was born in fourth December eighteen hundred twenty nine. Question number seventy four, for what purpose Kusum और पलास। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जो कुसुम और पलास फ्लावर है वो किस लिए यूज होता है? कुसुम और पलास फ्लावर, जो पलास फ्लावर है ये हमेशा याद रखना कलर के लिए होता है। किसके लिए होता है? Colouring the clothes and leather. जो कुसुम और पलास फ्लावर है वो यूज होता है कलरिंग क्लॉथ्स और leather.
ठीक। Question number seventy five, decomposition of sand in low hills like structure is known as. जो डिकम्पोजिशन ऑफ सैंड है उसे क्या कहते हैं, स्ट्रक्चर इसे क्या किस नाम से जाना जाता है? सैंड ड्यूज, मतलब बालू का टीला, बालू का टीला। Option number B is right answer, sand dunes. ठीक। Question number seventy six, question number seventy six आपका हो गया, which continent of the world does not have a desert. इसने कहा कि ऐसा कौन सा महाद्वीप है जहां क्या नहीं है, रेगिस्तान नहीं है, डिजर्ट नहीं है। तो ये क्वेश्चन बताया गया है, ये हो गया यूरोप में। कहां हो गया दोस्त? यूरोप में हो गया प्यारे बच्चों। Which continent of the world does not have desert, ऐसा कौन सा महाद्वीप है जहां रेगिस्तान नहीं है? एशिया में भी है, अफ्रीका में भी है, ऑस्ट्रेलिया में भी है, तो कहां नहीं है? यूरोप में नहीं है। ठीक। Question number seventy seven, who are Firangis. अब भैया फिरंगी मॉडर्न हिस्ट्री का क्वेश्चन है कि फिरंगीज किसे कहा जाता था, ये तो है नहीं, तो भैया कौन किसे कहा जाता है? फॉरेनर्स को कहा जाता है, जो विदेशी लोग होते हैं उन्हें कहा जाता है फॉरेनर्स, है ना, फिरंगीज की जगह फॉरेनर्स को। Question number seventy eight, when did Simon Commission reach in India. जब साइमन कमीशन वहां से आया था तो वो आया था उन्नीस सौ सत्ताईस में, और ये भारत का पहुंचा उन्नीस सौ अट्ठाईस में। भारत में इसने इसने क्वेश्चन हमें ये पूछा कि जो साइमन कमीशन है वो भारत कब आया, कब पहुंचा रीच, तो हो गया नाइनटीन ट्वेंटी एट में साइमन कमीशन का आया था, भारत आया था, भारत का कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए। Question number seventy nine, in which year Vasco da Gama, modern history का पहला टॉपिक, पहला क्वेश्चन, वास्को डिगामा भारत समुद्र मार्ग से आया, सी रूट से आया, तो भारत वह कब पहुंचा? तो भारत वह पहुंच गया चौदह सौ अट्ठानवे में। कब पहुंचा? चौदह सौ अट्ठानवे, चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डिगामा कहां पहुंच गया था? एक पुर्तगीज ट्रेवलर था वास्को डिगामा, यह भारत भारत में कहां से पहुंचा? समुद्री मार्ग से पहुंचा। कहां? कलिकट से, केरल में है कलिकट, कलिकट से ये समुद्री मार्ग से कलिकट बांध से बंदरगाह से कहां पहुंचा? इंडिया पहुंचा चौदह सौ अट्ठानवे में। Next question, question number eighty, the contact zone between, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ज्योग्राफी का, बहुत ही important question, the contact zone between the lithosphere, hydrosphere और एटमॉस्फेयर। इसने कहा कि जो लिथोस्फीयर है, हाइड्रोस्फीयर है और एटमॉस्फेयर है, इसका कॉन्टैक्ट जोन को क्या कहते हैं? Is called, उसे कहते हैं बायोस्फीयर। उसे क्या कहते हैं? बायोस्फीयर। क्वेश्चन नंबर अस्सी का जो राइट आंसर हो गया बी ऑप्शन, ये हो गया बायोस्फीयर। जो लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर का जो कॉन्टैक्ट जोन होता है उसे क्या कहते हैं? बायोस्फीयर कहते हैं। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर अस्सी का जो सही ऑप्शन हो गया ऑप्शन नंबर बी हो गया।
Question number eighty one, who design New Delhi. भैया आप चाहे न्यू दिल्ली बोल लो चाहे राष्ट्रपति भवन बोल लो, तो ये डिजाइन किया था किसने? हर्बर्ट बेकर और एडवर्ड लुटियंस ने। ऑप्शन नंबर बी इसका क्या हो गया? सही आंसर हो गया। हर्बर्ट बेकर और लुटियंस ने क्या करा था? नई दिल्ली और राष्ट्रपति भवन का क्या बनाया था? डिजाइन बनाया था। ठीक। Question number eighty two, question number eighty two constitution का सबसे important question, heart of the constitution. Heart of the constitution कहा जाता है किसको? प्रियम्बल को, प्रस्तावना को, है कि नहीं है? हार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन संविधान का हृदय कहा जाता है किसको? प्रियम्बल को। किसे कहा जाता है? प्रियम्बल को। और इसने क्वेश्चन हमें इस प्रकार पूछा, what are the introductory, मतलब परिचित लाइन, पहली लाइन क्या है प्रियम्बल की कॉन्स्टिट्यूशन में? तो वो हो गया हमारा we the people of India, we the people of India. Option number D is क्या हो गया? राइट आंसर हो गया we the people of India. और जो ये हमारा प्रियम्बल है इसको कहा जाता है हार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। क्या कहा जाता है? Heart of constitution. आ रही बात समझ में? तो ये हो गया हार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब संविधान का हृदय किसे कहा जाता है? प्रियम्बल को कहा जाता है। अब इसने कहा कि जो उसकी पहली परिचित लाइन है उसे क्या कहा गया? We the people of India. Option number D इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। ठीक। उसके बाद question number eighty three, nomadic herding is participate in. जो नोमेडिक हार्डिंग होती है, जैसे गौचर होता है ना, एक जगह से दूसरी जगह जाना, तो उसे क्या कहते हैं? वो होता है पहाड़ी इलाकों में। कहाँ होता है? पहाड़ी इलाकों में, जैसे आपका ये अपना हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, तो इसे कहते हैं एरिड रीजन। क्या कहते हैं? एरिड रीजन। पर्वतीय क्षेत्रों में ऐसा होता है नोमेडिक, जो गौचर होते हैं, झुंड में जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह। ठीक। उसके बाद question number eighty four, who devise the new system of revenue called Malwari, है कि नहीं? मालवारी, इसे क्या कहते हैं? Who devise the new system of revenue of Malwari, तो ये किसे कहते हैं? हॉल्ट मैकेनाइज को। क्या कहते हैं? मैकेनाइज को। इसको क्या क्या है? हॉल्ट मैकेनाइज को। ठीक। Question number eighty five, acquit means, ये वोकैब का क्वेश्चन है, इंग्लिश में वोकैब तैयार करने होंगे तो एक्विट मींस होता है निर्दोष। एक्विट मींस क्या होता है? निर्दोष। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो गया। कोर्ट डिक्लेयरिंग not guilty, मतलब कोर्ट जब किसी को निर्दोष साबित कर देते हैं तो उसको क्या कहते हैं? एक्विट कहते हैं। क्या कहते हैं? एक्विट कहते हैं। उसके बाद हम चलें क्वेश्चन नंबर छियासी पे, which party got a maximum number of seat during two thousand nineteen Lok Sabha election. दो हज़ार उन्नीस की बात करी जाए या दो हज़ार चौदह की बात करी जाए तो लोकसभा में सबसे ज्यादा सीट किसने जीती थी? आपका बीजेपी ने जीती थी। ठीक, भारतीय जनता पार्टी ने सबसे ज्यादा सीट कहां पाई, सबसे ज्यादा एम पी कहां से आए थे, किस पार्टी से आए थे? बीजेपी से आए थे। Which party got the maximum number of seat during two thousand nineteen Lok Sabha election, तो कहां से आए थे? बीजेपी से आए थे। एकदम फालतू क्वेश्चन था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सत्तासी, क्वेश्चन नंबर सत्तासी बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। हिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था। ये संशोधन कब हुआ था? Hindu succession amendment was passed in कब हुआ था? दो हज़ार पाँच में। Question number सत्तासी, Hindu succession amendment act was passed in two thousand five. इसका राइट आंसर क्या हो गया? दो हज़ार पाँच हो गया। ठीक, next question, question number eighty-eight, how many members are there in Lok Sabha? Lok Sabha में कितने एमपीज बैठते हैं? तो इसमें अभी कितने हैं? पाँच सौ पैंतालीस, पाँच सौ पैंतालीस। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया? इसका राइट आंसर हो गया। How many members are there in Lok Sabha? पाँच सौ पैंतालीस मेंबर्स हो गए। ठीक, क्लास नाइन्थ का rms का पेपर है, सेट सी में बात हो रही प्यारे बच्चों। सेट सी में आप मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आपने कितना स्कोर किया है, तीस में से कितना स्कोर किया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number eighty-nine, industrial location are influence are the ability, मतलब इंडस्ट्रियल एरिया में मेरे को किस किस की जरूरत है भैया? तो भैया रॉ मटेरियल तो मेरे को चाहिए चाहिए, लेबर भी मेरे को चाहिए चाहिए, ट्रांसपोर्ट का भी, यातायात का भी साधन चाहिए चाहिए। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? तीनों चीज चाहिए, all of the these. Option number D is right answer. Next question, name the state which Kakrapar nuclear plant, बहुत ही इंपॉर्टेंट है काकरपड़ा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। काकरपड़ा आपका है गुजरात में, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। न्यूक्लियर पावर पावर स्टेशन ये आपका कहाँ हो गया? गुजरात में हो गया। काकरपड़ा न्यूक्लियर पावर स्टेशन ये आपका कहाँ हो गया दोस्त? गुजरात में हो गया। ठीक, उसके बाद question number ninety one, who was the first viceroy of India? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जब मैंने आपको रिवॉल्ट ऑफ एटीन फिफ्टी सेवन पढ़ाया, रिवॉल्ट ऑफ एटीन फिफ्टी सेवन, इससे पहले क्या हुआ करता था कि अठारह सौ सत्तावन से इंडिया अठारह सौ सत्तावन रिवॉल्ट जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले भारत का गवर्नर जनरल हुआ करता था, है इंडिया का गवर्नर जनरल हुआ करता था। जब रिवॉल्ट ऑफ अठारह सौ सत्तावन हुआ तो उस टाइम भारत का जो पहला वायसरॉय था वो कौन था? लॉर्ड कैनिंग था। और भारत का जो अंतिम गवर्नर जनरल था वो भी लॉर्ड कैनिंग था। दो क्वेश्चन हो गए, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल भी लॉर्ड कैनिंग है और भारत का प्रथम वायसरॉय भी कौन है? लॉर्ड कैनिंग है। ठीक, नेक्स्ट बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। Question number ninety two, Canadian Shields is rich in, कहाँ होते हैं कैनेडियन शील्ड, कहाँ रिच होते हैं? गोल्ड और यूरेनियम में। ठीक, गोल्ड और यूरेनियम के साथ क्या होता है? रिच होते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइंटी थ्री, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, सरल सा क्वेश्चन था। वेयरिंग ऑफ the Sikh, जो सिख रिलीजन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज उनके लिए क्या हो गई? उनकी पगड़ी इंपॉर्टेंट होगी। सिख में क्या होता, सिख रिलीजन में उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या हो गई? पगड़ी होगी। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question number ninety four, इसने कहा the representative democracy people participate. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और सरल सा भी क्वेश्चन था, थोड़ा समझने की जरूरत थी कि जो हमारे नेता हैं या लोग हैं जो इलेक्शन या पार्टी या नेता बनना चाह रहे हैं वो किस प्रकार पार्टिसिपेट करते हैं। भैया ऐसा तो है नहीं कि भाई डायरेक्ट कुछ है, इनडायरेक्टली पार्टिसिपेट करते हैं। कैसे करते हैं? इनडायरेक्टली पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक, क्वेश्चन नंबर चौरानवे का जो सही ऑप्शन हो गया प्यारे बच्चों, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद हो गया question number eight ninety five, what is the full form of TISCO, है ना, what is the full form of TISCO. TISCO की जो फुल फॉर्म होगी टाटा आयरन स्टील कंपनी, ये स्टैब्लिश्ड हुई थी आपकी प्यारे बच्चों नाइनटीन हंड्रेड सेवन में। कब हुई थी? नाइनटीन हंड्रेड सेवन में। जो टिस्को की फुल फॉर्म हो गई Tata iron and steel company, जो स्टैब्लिश्ड हुई उन्नीस सौ सात में। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर नाइंटी फाइव का जो सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइंटी सिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लवासना। लवासना जहां की I P S Indian police service की तैयारी होती है, रंगरूट होती है, वो कहाँ है? लवासना आपका कहाँ है? उत्तराखंड के मसूरी में है। कहाँ पे है? उत्तराखंड के मसूरी में है जो लवासना है। I P S की तैयारी होती है, इंडियन पुलिस सर्विस की यहाँ पे तैयारी होती है, तो वो कहाँ है आपका? उत्तराखंड के मसूरी में है। ठीक, क्वेश्चन नंबर नाइंटी सेवन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था पॉलिटिकल साइंस का, जो हमारे राइट्स हैं। ठीक, उसने कहा कि which article of constitution provides Indian citizen right to equality. Right to equality मतलब समानता का अधिकार, जो हमारे अधिकार हैं, छह राइट्स हैं, वो क्या हो गया? राइट टू इक्वलिटी हमारे पास कहाँ है? आर्टिकल नंबर फोर्टीन में है, आर्टिकल नंबर फोर्टीन। तो क्वेश्चन नंबर जो नाइंटी सेवन है उसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, आर्टिकल फोर्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन और की ओर बढ़ते हैं, question number ninety eight, who is the leader of ruling party in the Lok Sabha. यही क्वेश्चन आपका क्लास सिक्स के rms के पेपर में बना था, वही क्वेश्चन उठा के उसने कहां फेंक दिया? यहाँ क्लास नाइन्थ के rms के पेपर में फेंक दिया। उसने कहा कि who is the leader of ruling party in the Lok Sabha. Lok Sabha का जो रूलिंग पार्टी होता है उसका लीडर कौन होता है? ऑब्वियसली सी बात है, प्राइम मिनिस्टर होगा, है कि नहीं है? जो रूलिंग पार्टी का जो लीडर होगा वो कौन होगा? प्राइम मिनिस्टर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और की बढ़ते हैं, question number ninety nine. Question number ninety nine इस प्रकार है कि पहला पर्सन जो मून में गया, बताओ कितना फालतू क्वेश्चन दे रखा है कि मून में पहला व्यक्ति कौन गया भाई? तो मून में पहला व्यक्ति कौन चले गया? नील आर्मस्ट्रॉन्ग। कहां दिक्कत आ रही थी, और कुछ देखना ही नहीं था। तो क्वेश्चन नंबर नाइंटी नाइन का जो सही आंसर हो गया Neil Armstrong, who was the first person to step the foot on the moon. Moon में सबसे पहले कदम किसने रखा? नील आर्मस्ट्रॉन्ग रखा। ठीक, उसके बाद question number hundred, last question, Nepal become democratic in. Nepal कब लोकतंत्र लोकतांत्रिक देश हुआ? तो वो हुआ आपका भाई साहब कब? दो हज़ार आठ में। दो हज़ार आठ में नेपाल क्या बन गया था? एक डेमोक्रेटिक कंट्री बन गया था, लोकतांत्रिक देश बन गया था। उससे पहले वहां पे राजा हुआ करते थे, और अब दो हज़ार आठ के बाद ये क्या हो गया? डेमोक्रेटिक कंट्री हो गया। मैं आप सभी प्यारे बच्चों से यही उम्मीद करता हूं कि आपके कम से कम तीस में से अट्ठाईस या उनतीस नंबर आपने पाए होंगे और आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे आपने कितने स्कोर किया है। उसी के साथ आपके जय हिंद, जल्द मिलते हैं।